हमारे देश का समविधान किसी भी धर्म को मानने और उसके प्रचाल पसार की अनुमती देता है लेकिन वर्तमान समय में देश के कई हिस्सों से धर्म परिवर्दन का मामला सामने आया है खास कर हिंदू धर्म के लोगों का किसी दूसरे धर्म को अपना लेने का मामला बहुत बड़ी चर्चा का विशाय बना हुआ है अखिर क्या कारण है कि बहुत से हिंदू अपने मूल धर्म को छोड़ कर किसी दूसरे धर्म को अपना रहे हैं दरसल हिंदू धर्म में हजारों सालों से वन विवस्था चली आ रही है जिसके कारण उच्च वर्ग के लोगों ने निचले तपके के लोगों को हमेशा से आर्थीक, सामाजिक और राजनितिक तोर पर दबा के रखा हमेशा से शोषित होते आ रहे ऐसे लोगों के प्रती उत्पीड़न और छुवचुच जैसी कुप्रथाओं को अपनाया गया और शायद यही कारण है कि हमेशा से उत्पीड़न और अपमान का सामना करते आये ऐसे लोग हिंदू धर्म को छोड़कर किसी अन्य धर्म को अपना रहे हैं हिंदू धर्म में हो रहे इसी जाती गत बेद भाव के कारण समविधान निर्माता बाबा साब भीमराम बेटकर ने कहा था कि मैं हिंदू पैदा हुआ हूँ लेकिन हिंदू मरूंग नहीं उन्होंने अपने जीवन के अंतिम दोर में हिंदू धर्म को छोड़कर बहुत धर्म अपनाया था और उनका कहना था कि हिंदू धर्म दुनिया का अकेला संगठित और विवस्थित धर्म है जो अपने ही नागरिकों को मनुष्यों से नीचे मानता है लेकिन धर्मांतरन का दूसरा पक्ष यह भी है कि हमारे देश में कई इसाई मिश्णरी गरीब हिंदूओं को पैसे का लालज देकर या चमतकार की मदद से रोग के इलाज का भरोसा देकर उनका धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं समविधान में भले ही अपनी मर्जी के धर्म को मानने और उसके प्रचाथ प्रसार की आजादी है लेकिन बल या प्रलोभन देकर धर्म परिवर्तन के लिए कई राजजों ने धर्मांतरन विरोधी कानूर लागू किये हैं जिसके अंतरगत दोशियों को दस साल की सज़ा म